आज जब देश अम्रतकाल की नई विकास यात्रा पर निकला है तब मद्द प्रदेश की भूमी का और महत्वपुण हो गई है मेरे परिवार जणों मद्द प्रदेश में भाजपा की सरकार को लगबग 20 साल पूरे हो चुके है यानि जो युवा इस बार के चुनावों में पहली बार बोट डालेंगे उन्होंने भाजपा की सरकार को ही देखा है ये युवा सवभागे साली है कि इन्होंने MP में कॉंग्रेस का वो बुरा शासन वो बुराईया उन्होंने देखी नहीं है MP में कॉंग्रेस के शासन की पहचान थी कूनिती, कूशासन और करोडों का करप्शन आजादी के बाद मद्यप्रदेश में लंबे समय तक कॉंग्रेस का ही शासन रहा लेकिन कॉंग्रेस ने साधन सबबन मद्यप्रदेश को समर्त युवाओं वाले मद्यप्रदेश को बिमारू बना दिया दोस्तों बिमारू बना दिया यहां के युवाओं ने कॉंग्रेस के जमाने की खराब कानून व्यवस्ता नहीं देखी यहां के युवाओं ने इस दोर के खस्ता हाल सडके नहीं देखी यहां के युवाओं ने अंधरे में जीने को मजबूर गाव और शहर नहीं देखे अपने हर कारकाल में भाजबा ने MP को नई उर्जा के साथ नई उचाई पर ले जाने का प्रयास किया इसलिए यहां के युवाओं ने भाजबा का सूसासन ही देखा है उन्होंने चारों तरब से विकास करता मद्दप्रदेश ही देखा है उन्होंने मद्दप्रदेश को देश के अगरणी गेहू उत्पादक राज्यों के रूप पे देखा है उन्होंने मद्दप्रदेश को शिक्षा के उभरते केंद्र के रूप देखा है और इसलिए आने वाले चुनाव बहुत एहम है हमें द्यान रखना है कि विकास का जो रास्ता MP के लोगों ने बनाया है उस विकास की गाड़ी सड़क से उतर नहीं भटके नहीं उतरे नहीं और अठके भी नहीं हम अपने आस पास देख रहे हैं कि जब इन्हें राजस्तान में मौका मिला तो कैसे कॉंग्रेस महा सरफ बरबादी लाई हमने महरास्त में देखा है कि कैसे कॉंग्रेस ने गड़बंदन ने शामिल होकर लूट को ही अपना नंबर वन काम बना दिया साथियों मध्यप्रदेश के विकास के लिए आने वाले कुछ साल बहुत ही महत्वपून है